दोस्तो नमस्कार जेपी भाई नियूजरामगड यूटूब चले में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तो आज अलवर में जो मोसम है वो बारिस का हो रहा है क्योंकि रात से ही मोसम खराब है और सुबह जल्दी ही बुन्दा बांदी होना शुरू हो गई थी तो जो किसानों की प्याज है वो आवक है जो 4-5 जार के आसपास है दोनों मंडियों मिला कर आवक धिर धिरे जैस जैसे जनवरी का महिन आगे जा रहा है प्याज की आवक है जो धिर धिरे कम होती जा रहे है दोस्तो और भाव भी ठीक ठाक मिल रहा है वैसे प्याज की साइज को और क्वालिटी को देखते हुए क्योंकि जो सुपर क्वालिटी की प्याज है वो अलवर जिले की मेरे हिसाब से बिक चुकी है अब तो ये जो एक-एक महा से किसानों ने खेतों से बाहर जो प्याज को पटक रखा था उसी को किसान भाई ले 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 कर आ रहे हैं और धिर धिरे ले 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 कर आ रहे हैं क्योंकि किसान भाई भी अलवर का है जो बड़े हिसाब से प्याज को बेच रहा है और मोसम खुल जाएगा उसके बाद प्याज बेशी जाएगी दोस्तों मैंने पहले भी वीडियो के माद्यम से कहा था राज फिर खेराओं कि अलवर में जो प्याज किसान है उसके लिए सरकार के तरफ से किसी भी तरह की शुविदा मौया नहीं कराई जा रही है आड़तिया की तरफ से ही तरिपाल की वेस्ता करवाई जा रही है जैसे प्याज बेखेगी उसके बाद में आपको बाओ की जान करें मिल जाएगी दोस्तों धन्यवाद